हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स बात करते हैं हैंड हाइजीन की। हैंड हाइजीन मीन्स हाथों की सफाई। हाथों की सफाई चाहे चाहे हम socially कर रहे हैं, चाहे हम मेडिकली मतलब हॉस्पिटल में कर रहे हैं। तो सबसे पहले तो हैंड हाइजीन में हमें ये ध्यान रखना है कि हमारे हाथ साफ रहें, फ्री ऑफ एनी ऑर्नामेंट, कोई ज्वेलरी नहीं पहननी है, कोई नेल बढ़ाने नहीं है, नेल बिल्कुल आपके शॉर्ट्स होने चाहिए, शॉर्ट होने चाहिए, देन कोई नेल पॉलिश नहीं लगी होनी चाहिए। तो ये चीज़ों का सबसे पहले हमने एक अपने हाथों की खुद इंस्पेक्शन करनी है कि हमारे हाथ बिल्कुल साफ हों, कोई ऑर्नामेंट ना हो। और उसके बाद आ जाता है टेक्निक। तो टेक्निक से पहले है कि मूवमेंट्स। हमारे पास मूवमेंट्स कौन-कौन सी हैं। socially तो आपको पता ही है, खाना खाने से पहले, खाना खाने के बाद, और जैसे भी हमने कुछ घर में काम किया तब हम करते हैं। अगर हम बात करें हॉस्पिटल की, तो और स्पेशली अगर मैं नर्सिंग प्रोफेशन की बात करूं तो जब भी हम, हमने हैंड वॉश कब कब करने हैं उसके फाइव मोमेंट्स हैं। ये फाइव मोमेंट्स हैं, दो बिफोर हैं और तीन आफ्टर हैं। ये इसको आ, समझने का, याद रखने का एक सिंपल तरीका है, दो बिफोर और तीन आफ्टर। दो बिफोर कौन से हैं? Before touching the patient, then after touching the patient, then before medication, then after medication. तो ये दोनों ही बिफोर एंड आफ्टर हो गए, दो दो हो गए। और लास्ट आफ्टर जो है आ, हमारा after touching the surroundings of the patient. तो इस तरीके से हम इसको तीन आफ्टर दो बिफोर याद करते हैं। देन आ जाता है मेथड, कि मेथड हमें कौन सा यूज करना है, टेक्निक कौन सी यूज करनी है, तो वो हमारे पास स्टेप्स में है। इसके लिए हमें सेवन स्टेप्स हैं जो हमें यूज करने हैं। वो सेवन स्टेप्स हमें कैसे याद रखने हैं, ये है SUMAN-K. और ये SUMAN-K क्या है और ये ए, हमने प्रैक्टिकली करना कैसे, करते कैसे हैं, बिल्कुल एसेप्टिक टेक्निक से और एक एफिशिएंटली तरीके से हमने करना है। तो इसको बताएंगे हमारे madam PGIMER के एएनएस मैडम हैं, assistant nursing superintendent Mrs Rita. तो आइए अब उनसे सुनते हैं, देखते हैं कि कैसे करना है। Thank you.
Five moments of hand washing और हैंड रब की बताई है। तो मैं आप लोगों को प्रैक्टिकली हम हैंड वॉश और हैंड रब कैसे करते हैं कोई भी प्रोसीजर करने से पहले। तो सबसे आसान तरीका है हैंड रब करने का कि हम एक अपने दिमाग में ये रखें एक मेथड के साथ। वो आजकल SUMAN-K METHOD जो है hand washing के लिए बहुत ही अच्छा तरीका है। तो सबसे पहले हमने हैंड वॉश के लिए three to five M L कोई भी अल्कोहल बेस्ड सोल्यूशन लेना है। तो SUMAN-K के अकॉर्डिंग एस फॉर सीधा, यू फॉर उल्टा, उल्टे के साथ हम अपनी उंगलियां भी करेंगे, एम फॉर मुट्ठी, ए फॉर अंगूठा, N for nails and K for कलाई। तो अभी मैं सोल्यूशन लेने जा रही हूँ। Three to five M L solution लेना है, तो वो हमने अपने हाथों पे फैला लेना है। सीधा, सीधे के लिए हम सिक्स टाइम हमने करना है। उसके बाद उल्टा, उल्टे के लिए भी सिक्स सिक्स टाइम करना है और साथ में उंगलियां भी करनी है। उंगलियां, एम फॉर मुट्ठी, राइट और लेफ्ट हैंड दोनों साइड की, ए फॉर अंगूठा, अंगूठे को हमने आउटसाइड करना है सिक्स टाइम दोनों हाथों का। Then N, N for nails, left and right. Last step is कलाई। अगर आपके हाथ वेट है तो कलाई के लिए आप इसी को यूज़ कर सकते, नहीं है तो आप और सोल्यूशन लेके कलाई को साफ कर सकते हैं। अब आपके हाथ बिल्कुल free from all micro organism है। Thank you.